हेलो फ्रेंड, मैं रुचि वर्मा, आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। आज मैं आपको लौकी का रायता बनाकर दिखाएंगे। लौकी का रायता बनाने के लिए चलिए देखते हैं। इसके लिए हम एक किलो लौकी ले रहे हैं और इसको हम इस तरीके से छील लेंगे। इसी तरीके से हम अपनी पूरी लौकी छील लेंगे। लौकी हमारी छिल गई है। अब हम इसके पीस काट लेंगे। इसको हम छोटे-छोटे पीसों में इस तरीके से काट रहे हैं। अब हम इसके मीडियम साइज़ के पीस काटेंगे। इसी तरीके से हम अपनी पूरी लौकी को काट लेंगे। हमारी लौकी कटकर तैयार है। अब हम इसको धुल लेंगे। चलिए लौकी के रायते को बनाने के लिए चलिए देखते हैं अपने मसाले। एक किलो फिटा हुआ दही, एक बड़ा चम्मच लाल नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच रायता मसाला, दो हरी मिर्च, एक चुटकी हींग, एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरा, बारीक कटी हुई हरी धनिया, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्च स्वाद अनुसार। लौकी को हमने धुल लिया है। अब हम इसको कुकर में डालेंगे। कुकर में पानी हम बहुत थोड़ा सा डाल रहे हैं और कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। कुकर को हम गैस पे चढ़ा देंगे और इसे चार से पाँच सीटियाँ लगाएंगे। चार से पाँच सीटियाँ लगने के बाद हम इसको गैस अपनी बंद कर देंगे और दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए इसे रख देंगे। हमारी लौकी पककर तैयार है। इसे इस तरीके से निकाल लेंगे और इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल देंगे और इसे एक बाउल में रख लेंगे। इस तरीके से इसे हम मैश करेंगे। हमें इस तरीके से लौकी का पेस्ट तैयार करना है। अब इस लौकी के पेस्ट में हम अब दही डालेंगे और इसे मिला मिला लेंगे। अब इसमें हम अपने सभी मसालों को डालेंगे।
लाल नमक, सफ़ेद नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। रायता मसाला, भुना हुआ जीरा, धनिया पाउडर और इसे मिला लेंगे। अब इसमें हम धनिया पत्ती मिलाएंगे। साथ ही इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे। इसे मिला लेंगे। लौकी के रायते में तड़का लगाने के लिए गैस पे अपना फ्राई पैन चढ़ाएंगे। अब इसमें हम तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ज़ीरा, हींग और हरी मिर्च को डाल देंगे। ज़ीरा और हरी मिर्च सब हमारे पक चुके हैं। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। इसे हम मिला लेंगे। हमारे लौकी का रायता बनकर तैयार है।
हमारा लौकी का रायता बनकर तैयार है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। Okay friend, bye.